हेलो ब्रीवान कैसे हैं आप सब गुड मॉर्निंग आज जर्नल एंट्री डिसलिशन की बहुत ही इंपॉरेंट है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था ठीक है तो हम फड़ावर्ट से स्टार्ट करते हैं सारी जर्नल एंट्री इस चैप्टर में आपकी कवर हो जाएंगी ठीक है तो सबसे पहले एंट्री आती है आपके एसेट्स ट्रांसफर टू रियलाइजेशन अगाउन टो टोटल जितनी भी एसेट्स होती है सारी की सारी हम रियला करते हैं क्रेडिट साइड में अब आप सोच रहे हैं तो इसको क्रेड़िट करिए चेज़े यहां कर रहे हैं तो इसमें क्या होगा कि हमारे पास cash आएगा तो cash क्या हो जाएगा डेबिट और realization क्या हो जाएगा credit या आप यह समझो कि assets को डेबिट किया है हमने realization account में तो जो उसकी realization है जब उसको बेचेंगे तो वह reverse मतलब उल्टी साइट पर आए ठीक है उसके बाद liabilities को हमने पे कर दिया तो एंट्री आ जाएगी realization account debit to cash अब cash चला गया मैं आपको एक और चीट उता देता हूं जैसे आप assets को book value पर record करते हैं ठीक है तो asset अगर कोई adjustment में नहीं गिवन आपको तो आपने अपनी मर्जी से उतनी ही asset जो है same value से realize नहीं करना क्यों क्योंकि अगर asset अगर कोई आपको given है लेकिन उसके realization value या realize value जो हो given नहीं है तो उस case में वह asset जो है वो क्या हो जाएगी निल लेकिन liabilities के case में ऐसा नहीं होता liabilities नहीं होगी liabilities को आपको pay जो है वो करना पड़ी ठीक है next है next is fifth entry assets taken over by partner अगर को asset को किसी partner ने take over कर लिया तो entry क्या हैगी वो asset अगर partner के द्वारा take over की गई है तो मतलब वो partner हमें कोई ना कोई पैसा देगा तो हम partner के capital account को क्या कर देंगे debit तो partners capital account debit to realization account जो है इसकी general entry आ जाएगी sixth है assets taken over by partner for cash हाँ अगर कोई partner asset take over कर रहा है और साथ में उसके बतले हमें cash दे रहा है तो यह simple entry कैसे realization की आएगी assets को realize कर दिया same to say messy आएगी entry आजाएगी cash account debit to realization account फिर 7th number में आती है liabilities paid by partner अगर को liability partner ने pay करी है तो उस case में क्या entry आएगी capital देखो देखो बड़ा simple सा मतलब है कि जब कोई partner asset take over करेगा तो उसका capital account debit करेंगे अगर कोई partner liability take over करेगा तो उसका capital credit करेंगी तो entry आजाए कि realization account debit to partners capital account 8th point है liabilities paid by the partner in cash अगर किसी partner ने liability cash में भे की है तो entry आजाएगी realization account debit to partners capital account same आजाएगा ठीक है उसके बाद है liabilities take over की है partner name full settlement अब यहां से important entry start होगी अब कोई liability partner ने take over की है in full settlement मतलब अगर किसी partner ने 10,000 रुपे की asset जो है उसके मतले में 9500 की liability take over कर ली अगर उसने साथ में word लिखी दिया ना full settlement तो इसमें कोई entry नहीं आएगी ठीक है लेकिन 10th entry जो है 10th case जो है ऐसा है जिसमें liability amounted to rupees 10,000 to cover assets rupees 8,000 अब यहां पर इसने word full settlement ने लिखा 10,000 की कोई liability थी जिसके बदले में 8,000 की investment या जो asset है वो take over कर ली गई है ठीक है अब यहां पर full settlement नहीं लिखा इसका मतलब 2,000 रुपया अभी भी pending है तो 2,000 रुपया जो है firm उसको cash दे देगी entry आ जाएगी realization account debit to cash account I hope आपको समझ में आ गया होगा then 11th entry है liabilities of rupees 10,000 took over assets rupees 16,000 मतलब अगर liabilities जो है 10,000 है और assets जो take over की जा रही है उसके बदले में वो जादा है मतलब liabilities से जादा है कितने की है 16,000 की तो इस case में भी no entry होगी मतलब कि इसमें हम entry नहीं डालेंगे क्यों यह assume कर लेंगे कि यह full settlement ही हुआ है चाहे 20,000 की asset हो चाहे 25,000 की asset हो liability चाहे 10,000 की हो मतलब liabilities अगर कम भी हो इस case में हम assumption करेंगे कि यहां पे जो है full settlement हो गई 12th case में थोड़ा सा change होगा liabilities of rupees 10,000 took over assets of rupees 16,000 10,000 की liability बदले में 16,000 की assets take over की लेकिन साथ में लिखा होगा आपको question में कि जो balance amount है paid by liability वो balance amount हमने pay कर देंगे मतलब liabilities जो 10,000 वाली थी वो हमें बाकी जो balance amount है वो pay कर देंगे मतलब हम पैसा receive करेंगे entry आजाएगी cash account debit to realization account amount आजाएगी 6000 6000 कैसे आया 16,000 की assets take over की गई और 10,000 की liability है दोनों का difference हम receive करें then realization expenses paid या realization expenses paid and born by firm born का अंतलब दा bear करना ठीक है तो realization account debit to cash बड़ी simple entry है 14th entry realization expenses paid and born by the partner या realization expense born by the partner simple मतलब realization expenses अगर pay भी partner कर रहा है born भी partner कर रहा है तो इस case में कोई entry नहीं आएगी 15th case है realization expenses paid by partner and born by the firm अब realization expenses जो है pay partner कर रहा है लेकिन bear कौन करेंगा firm तो अगर firm bear करेंगी तो कौनसा account debit होगा firm का कौनसा account होता है realization तो realization account क्या हो जाएगा debit और partner का capital account क्या हो जाएगा credit अब partner का capital account इसलिए हुआ क्योंकि उसने सिर्फ खर्चा pay किया है अभी उसको हम दे देंगे 16th है realization expenses paid by the firm born by the partner मतलब pay firm ने कर दिया लेकिन born कौन करेंगा partner अब यहां पे firm का account जो है और bank query digitally कर दिया क्योंकि firm ने इक बार तो pay कर दिया 17th entry हैं dissolution loss transfer to partners capital account जो dissolution का loss है वो partners capital account में हमने transfer कर दिया तो partners capital account debit to real है यह थो simple है कि जो loss होता है वो बायसाइट पर आता है entry आती है dissolution loss यह partners capital account debit to realization account ठीका partners के capital account में loss क्या रहाता debit और अगर यही profit है 18th entry में वो profit जो है partner के capital account में क्या आजाएगा credit entry आजाएगी realization account debit to partners capital account आप बिलीब नहीं करेंगे general entries इतनी easy है आपको सारा clear हो जाएगा इससे 19th entry है partners loan payoff अगर partner का loan pay किया जा रहा है तो partners loan पहले liability थी तो credit हो रहा था अब loan जो है pay कर रहे है liability खतम हो रही है तो क्या हो जाएगा debit तो partners loan account debit to cash आ जाएगा 20th entry है partners loan rupees 10,000 firm paid 95 in full settlement अब partner का loan था 10,000 लेकिन firm जो है वो pay कर रही है कितना 9500 in full settlement तो यह entry आ जाएगी partners loan account debit 10,000 to cash 9500 to realization rupees 500 जो 500 का हमारा फाइदा हो गया 21st entry है credit balance of partners capital account after all adjustment rupees 10,000 जितना भी balance सारा partner का है credit balance वो सारी adjustment के बाद आता है 10,000 लेकिन loan कितना है 5,000 का तो total अब partner को हमने कितने देने है 15,000 तो entry आएगी partners capital account debit 10,000 partners loan account debit 5000 to cash 15,000 cash या bank से हम entry डाल सकते हैं फिर उसके बाद एक note है partners loan account appearing in the liability side of the balance sheet is transferred to partners capital account only when debit balance of partners capital is more than credit balance of partners capital account ठीक है partner capital sorry partners का जो loan account होता है वो अगर liability side में balance sheet की आ रहा है दिख रहा है उसको हम partner की capital account में तभी transfer करेंगे जब debit balance जो है partners capital account का वो credit balance जो है उससे जाना है अब 22nd entry है debit balance वो partners capital account after all adjustment 10,000 partners loan 6,000 ठीक है मतलब debit balance जो है partner के capital account का अब credit की वज़ा debit होगा उल्टा होगा मतलब partner से हमने कितने पैसे लेने है 10,000 लेकिन उसको देने कितने है 6,000 तो मतलब उसको कितने देने है net amount 4,000 कैसे 10,000 देने है 6,000 लेने है तो कितने देने है net 4,000 तो entry लेने है तो अब हम उससे कितने वैसे ले लेंगे 4,000 क्योंकि देने वाले 6,000 हैं लेने वाले 10,000 हैं तो cash account debit 4,000 से partners loan account debit 6,000 से two partners capital account 10,000 23rd entry है debit balance of partners capital account after all adjustments रुबी 6,000 अब debit balance जो है partner के capital account का सारी adjustments के बाद वो है 6,000 रुपया तो partner का loan है 10,000 तो यहाँ पर उल्टा हो गया अब partner को देने वाले कितने हैं 10,000 लेने वाले कितने हैं 6,000 तो entry के आदेगी partners loan account debit कितना 10,000 to partners capital account 6,000 to cash 4,000 लब 4,000 जो है वो पे कर दिया 24th है general reserve profit and loss credit transfer to partners capital account यह तो बड़ा simple है जैसे आप write-off करते हो general reserve को यह profit and loss का जो credit balance होता है तो इसमें reserve और profit and loss debit हो जाएगा क्यों क्योंकि यह पहले liabilities थी अब इनको खतम कर दिया गया है तो यह debit हो गई तो इसको partners capital account में credit करते हैं 25th entry है profit and loss and advertisement suspense account यह सारी चीज़ें जो है asset side में appear हो रही होती है balance sheet की तो इनको भी हम write-off कर देंगे profit and loss advertisement suspense तो entry आजाएगी partners capital account debit अब यह debit side में write-off होँगी तो पार्टनर का capital account debit to profit and loss account to advertisement suspense account 26th workman compensation fund amounted to rupees 20,000 यह तो मैंने आपको पहले भी कराया ध्यान से देखना 20,000 workman compensation है उसके बदले में कोई भी liability नहीं है तो सारे का सारा workman compensation reserve जो है वो partners में distribute हो जाएगा उनकी old profit sharing ratio में तो entry आएगी workman compensation reserve account debit to partners capital account उनकी profit sharing ratio में then liability for workman compensation रुपीज एट थाज़न पेड़ अगी तो यहाँ पर तीन entries आएगी कैसे पहले तो transfer करेंगे liability को कैसे workman compensation fund account debit to realization यह हमने realization में credit कर देनी सिरफ liability liability फिर उसके में pay of the liability in full liability pay कर देनी इतनी है तो realization to cash आ जाएगा और last में तो balance बच गया वो partners में distribute हो जाएगा workman compensation reserve fund account debit to partners capital account और अगर liability जो है 20,000 है पूरी की पूरी तो यहाँ पे पे कर दिया realization account debit to cash account then liability अगर बढ़ जाए fund से 30,000 हो जाए मतलब fund है हमारे पास 20,000 और liability हो गई 30,000 तो liability को transfer करो पहले तो workman compensation fund to realization 20,000 then realization account debit to cash कितना पे करेंगे 30,000 जितना fund था वो पूरे का पूरा transfer हो जाएगा लेकिन जब liability pay करेंगे realization to cash तो वो 10,000 बढ़ा के पे करेंगे 30,000 की ठीक है 27th entry है कोई contingent liability है bill के regarding 5000 का है which were under discount dishonored अब यहाँ पे अगर word dishonor लिखा है na contingent liability के against कि कोई bill था dishonor हो गया हमने discount कर वाया था वो dishonor हो गया अगर word dishonor लिखा हुआ है तो entry आईगी realization account debit to bank amount 5000 लेकिन अगर word dishonor नहीं लिखा हुआ then there will be no entry dishonor नहीं लिखा इसका मतलब वो bill जो है वो honor हो गया वो pay हो चुक है तो इसलिए हम कोई भी entry जो है वो नहीं डालेंगे ठीक है समझ में आया dishonor लिखा है तो regularization to bank अगर dishonor वर्ड नहीं लिखा सेम एंट्री है तो कोई भी entry जो है इसकी नहीं ठीक है जी I hope आपको इसमझ में आ गया होगा चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल दबा देना ठीक है अपने दोस्तों से भी शेयर करो वीडियो को maximum लाइक और शेयर करो थेंक्यू सो मच